सो ही दोस्तों, जैसा कि ओप्पो ने अपने reno 7 series को चाइना में लॉन्च कर दिया है और यहाँ पर टोटल जो है थ्री डिवाइस को लॉन्च किया गया है, जो कि है Oppo Reno 7 5G, Oppo Reno 7 Pro 5G and Reno 7 SE 5G device को लॉन्च किया गया है। और ये डिवाइस हमें इंडिया में भी जो है काफ़ी जल्द देखने को मिलने वाला है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Oppo Reno 7 5G device की फुल फीचर्स प्राइसिंग के बारे में और ये डिवाइस हमें इंडिया में कब तक देखने को मिल सकता है। तो पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और ऐसे ही टेक वीडियोज़ के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं इसके फ्रंट साइड के बारे में। तो यहाँ पर आपको मिलता है 6.43 इंच की एक फुल एच डी प्लस की एमोलेड डिस्प्ले, जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। वैसे आज के ट्रेंड के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है 120 हर्ट्ज का पैनल होना चाहिए था। और वहीं आपको फ्रंट की ओर गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी दी गई है। इसके डिज़ाइन के बारे में बात करें तो ये स्मार्टफोन आपको प्रीमियम मैट फिनिशिंग के साथ में आता है। साथ ही यहाँ पर आपको फ्लैट एजेस दी गई है और वहीं इसका थिकनेस आपको 7.59 mm है। साथ ही इस डिवाइस का वेट जो है 185 ग्राम है। तो यहाँ पर आपको ये स्मार्टफोन लाइट वेट डिज़ाइन के साथ में आता है। साथ ही इस डिवाइस के लुक को और भी इनहेंस करने के लिए यहाँ पर आपको कैमरा मॉडल के साइड में लाइटिंग फीचर भी देखने को मिल जाएगा। इसके कैमरा के बारे में बात करें तो ये स्मार्टफोन आपको जो है ट्रिपल ईयर कैमरा सेटअप के साथ में आता है, जहां पर मेन सेंसर जो है 64 मेगापिक्सल का यूज़ किया गया है, जो कि विथ f1.7 aperture के साथ में आता है। इसके अलावा आपको 8 मेगापिक्सल की ultra wide angle lens and आपको एक 2 मेगापिक्सल का जो है मैक्रो लेंस दिया गया है, जो कि बिल्कुल ही यूजलेस है। और यहाँ पर आप जो है रियर कैमरा से 30 एफ पी एस पे 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। और वहीं आपको फ्रंट की ओर 32 मेगापिक्सल का जो है सेल्फी शूटर मिलेगा, जो कि f2.2 aperture के साथ में आता है। और यहाँ पर आपको सोनी I am x seven zero nine का सेंसर यूज़ किया गया है। वैसे भी ओप्पो स्मार्टफोन कैमरा के लिए जाना जाता है, तो यहाँ पर आपको कैमरा परफॉर्मेंस में कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। तो अब बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पर जो है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 778G का चिपसेट मिलेगा, जो कि 5G को सपोर्ट करता है और ये चिपसेट आपको 6 एन एम की आर्किटेक्चर पर बेस्ड है। तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस जो है बढ़िया देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस डिवाइस के अंदर आपको 4500 एम एच की बैटरी यूज़ की गई है, जिसे चार्ज करने के लिए आपको 60 वाट की अच्छी खासी कमाल की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो ये डिवाइस आपका अप्रॉक्स 30 मिनट के अंदर चार्ज हो जाएगा। साथ ही स्मार्टफोन आपको एंड्रॉयड 11 के साथ आता है, जो कि कलर ओएस 12 पर बेस्ड है। और यहाँ पर आपको जो है 3.5 एम की ऑडियो जैक मिसिंग ही देखने को मिलेगा। और वहीं आप बात कर लेते हैं इसके स्टोरेज के बारे में। तो ये डिवाइस जो है ट्रिपल ऑप्शन के साथ में लॉन्च किया गया है। Eight G plus one twenty eight G B का प्राइसिंग आपको 31,500 देखने को मिलेगा। और वहीं इसका दूसरा मॉडल आपको eight G plus two fifty six G B storage के साथ में आता है, जिसका प्राइसिंग 35,000 है। और इस डिवाइस का जो टॉप मॉडल है, जो कि आपको twelve G plus two fifty six G B storage के साथ में आता है, जिसका प्राइसिंग करीब 38,500 है। इस डिवाइस में आपको U F S two वन की स्टोरेज और L P D D R four X की रैम यूज़ किया गया है। और वहीं अब बात करते हैं इसकी इंडियन लॉन्च डेट के बारे में, तो ये डिवाइस आपको इंडिया में जो है दिसंबर के लास्ट वीक तक या फिर आपको नेक्स्ट ईयर जनवरी के मिड तक देखने को मिल सकता है। इसका प्राइसिंग आपको जो है इसी के आसपास इंडिया में भी देखने को मिल जाएगा। तो देखते हैं ओप्पो अपने इस डिवाइस को इंडिया में कब तक लॉन्च करता है और इसका प्राइसिंग क्या कुछ रहता है। वैसे आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा आप हमें ज़रूर से नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, तो मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी अगली वीडियो के साथ।